आज हम बात करेंगे स्वस्थ व्रत के पहले टॉपिक इंट्रोडक्शन के बारे में, जिसमें सबसे पहले हम निरुक्ति और स्वस्थ व्रत के बारे में बात करेंगे। उसके पश्चात में हम स्वस्थ की परिभाषा और फिर स्वास्थ्य की परिभाषा और पश्चात में स्वस्थ व्रत की परिभाषा को समझेंगे। उसके पश्चात में हम आरोग्य लक्षणों के बारे में बात करेंगे तथा फिर जो संपूर्ण स्वस्थ व्रत है उसका प्रयोजन क्या है उसके बारे में हम समझेंगे। इसमें सबसे पहले हम निरुक्ति और स्वस्थ व्रत को समझें तो जब हम स्वस्थ व्रत शब्द को देखते हैं तो हम इसे तीन भागों में आसानी से तोड़ सकते हैं। वह है स्व, उसके पश्चात में स्थ और उसके बाद में व्रत। तो स्व का अर्थ क्या होता है? तो स्व का अर्थ है स्वयं। तो यहाँ पर स्वयं से अर्थ की जो दोष स्वयं है, अर्थात की जो प्राकृतिक है। उसके पश्चात में स्थ का मतलब कि वह जो प्राकृतिक दोष हैं उसको हम आगे बढ़ाएं तो स्थ का मतलब हुआ कि वह उसी अवस्था में रहें, और वृत्तम का मतलब कि वह चक्र बना हुआ रहे। तो इस तरीके से जिसमें स्वस्थ अर्थात की जो अपने दोषादि की स्थिति है वो अपने स्थान पर रहें सही तरीके से काम करते हुए, और वृत्त अर्थात कि इन सबको जो जहाँ पर पढ़ा जाता है वह सब स्वस्थ व्रत के अंतर्गत आता है। अब इसके पश्चात में हम स्वस्थ और स्वास्थ्य की परिभाषा के बारे में बात करें तो इसमें सबसे पहले हम स्वस्थ की परिभाषा के बारे में बात करें जो कि है सुष्टु निर्विकारत्वेन अवतिष्ठति इति स्वस्थ। अर्थात कि सुष्टु का अर्थ होता है कि अत्यंत अच्छी, मतलब कि बेस्ट कह सकते हैं उसे। और उसके पश्चात में निर्विकारत्वेन मतलब कि जो निर्विकार स्थिति है, सबसे अच्छी जो निर्विकार स्थिति है। और उसके बाद में अवतिष्ठति मतलब कि बनी रहे, इति स्वस्थ, वही स्वस्थ है। उसके पश्चात में स्वस्थस्य भावः स्वास्थ्यम, अर्थात कि जो स्वस्थ का भाव है वही स्वास्थ्य है। तो यहाँ पर इस चीज़ को समझें कि ध्यान ऐसे रख सकते हैं कि स्वस्थ का भाव है तो यहाँ पर कुछ चीज़ बढ़ गई तो स्वस्थ की जगह वर्ड भी स्वास्थ्य हो गया। इसके पश्चात में हम बात करेंगे स्वस्थ व्रत की परिभाषा के बारे में। तो पहले भी हमने जब स्वस्थ व्रत की निरुक्ति पढ़ी तो इसे तीन भागों में तोड़ दिया था। इसी तरह जब हम इसकी परिभाषा के बारे में बात करेंगे तो हम इसे तीन भागों में तोड़ देंगे। सबसे पहले स्व वर्ड को उठाएंगे और उसमें कुछ चेंजेस करेंगे, उसके बाद में स्थ वर्ड को जो उठाएंगे और उसमें कुछ चेंजेस करेंगे, और उसके बाद में वृत्तम में हम कुछ चेंजेस करके इसकी परिभाषा को बनाएंगे।
तो सबसे पहले हम स्व से जुड़ा हुआ एक और वर्ड ध्यान रख लें, वह है सकर। तो सकर ठीक ध्यान रखें कि स्व में क्या क्या चेंज होगा, सकर का चेंज होगा। तो सबसे पहले सकर के स से स्थान, उसके पश्चात में क से कर्म और अंत में र से रूप को हम यहाँ पर ध्यान में रखेंगे। तो अब इस तरीके से परिभाषा बनेगी कि तो स में जो पहला चेंज करेंगे वह सकर के स से करेंगे, जिसे हमने स्थान से ध्यान रखा था, तो उसमें आएगा स्व अस्मिन स्थाने। उसके पश्चात में क से कर्म ध्यान रखेंगे तो उससे स्व में चेंज होगा स्व अस्मिन कर्मणि, और फिर अंत में जो रूप है तो उससे स्व में चेंज होगा स्वसु रूपे। तो इस तरीके से जो स्व में चेंज होने वाले थे उसको हमने ध्यान में रख लिया। अब स्थ में हम चेंज जो होगा उसको ध्यान रखें तो वह होगा स्थ की जगह हम यहाँ पर स्थीयते ध्यान में रखेंगे, और उसके पश्चात में व्रत से कि तद्वृत्तम स्वस्थ वृत्तम। तो इस तरीके से हमारे पास पूरी परिभाषा हो गई। स्वस्मिन स्थाने स्वस्मिन कर्मणि स्वसु रूपे स्थीयते तद्वृत्तम स्वस्थ वृत्तम। अब इसका अर्थ हम समझें तो स्वस्मिन स्थाने अर्थात कि अपने ही स्थान पर, स्वस्मिन कर्मणि अर्थात कि अपने ही कर्मों को करते हुए, स्वसुरूपे अर्थात कि अपने ही प्राकृत रूप में, अर्थात कि जो दोष धातु मल है वह इस तरीके से अपनी प्राकृतिक स्थिति में स्थान, कर्म और रूप से रहें, तो स्थीयते अर्थात कि रहें, तो तद्वृत्तम, तो उसका जो व्रत है वही स्वस्थ व्रत है। अब इसके पश्चात में हम आरोग्य लक्षणों के बारे में बात करेंगे। इसमें हम आचार्य सुश्रुत, आचार्य चरक तथा आचार्य माधव ने जो स्वस्थ व्यक्ति के लक्षणों के बारे में बताया है उसको हम यहाँ पर समझने की कोशिश करेंगे। इसमें हम सबसे पहले आचार्य सुश्रुत के अनुसार जो परिभाषा है उसको हम ध्यान में रखने की कोशिश करेंगे, जो कि है समदोषः सम अग्निश्च समधातु मलक्रियः प्रसन्न आत्मा इंद्रिय मनः स्वस्थ इति अभिधीयते। अर्थात कि जिसमें हम जब Ayurved में आते हैं तो सबसे पहले हम दोषों के बारे में बात करते हैं, तो जो दोष हैं वह सही रहे। उसके पश्चात में सम अग्नि अर्थात कि हम जो डाइजेस्टिव फायर है वह भी अच्छी रहे। उसके पश्चात में अगर डाइजेस्टिव फायर सही रहेगी तो उसके बाद में समधातु अर्थात कि हम जो भी खाएंगे उससे हमारे धातु सही तरीके से बनेंगे। अब आगे परिभाषा को याद करने के लिए कि अब उसके पश्चात में जब हमने खा लिया है, धातुएं सही तरीके से बन गई है, तो फिर वेस्ट प्रोडक्ट बनता है अर्थात कि मलह क्रिय।
उसके पश्चात में जब अच्छी तरीके से हमारा पोषण हो रहा है, अच्छी तरीके से वेग आ रहे हैं, तो व्यक्ति क्या है, प्रसन्न रहता है। अब प्रसन्न रहता है तो आत्मा से प्रसन्न रहता है, इंद्रियों से प्रसन्न रहता है, उसका मन प्रसन्न रहता है। तो इस तरीके से स्वस्थ इति अभिधीयते। तो इस तरीके से हम इसको ध्यान में रख सकते हैं। अब इसका अर्थ हम थोड़ा सा समझने की कोशिश करें तो समदोष अर्थात की जो वात पित्त कफ है, इन दोषों की समता बनी रहे। उसके पश्चात में समाग्नि अर्थात की जो तेरह प्रकार की अग्नि वह सभी तरीके से सही रहे। उसके पश्चात में जो रस रक्तादि धातु और उसके पश्चात में जो मल अर्थात की विड मूत्र स्वेदादि हैं वो सब जो है भली प्रकार से बने, बाहर निकलें, शरीर का धारण करने की आवश्यकता है तो वो धारण करें, तो इस तरह की क्रियाएं हों। उसके पश्चात में आत्मा इंद्रिय मन प्रसन्न हो और अंत में इसी स्थिति को हम स्वस्थ कहते हैं। उसके पश्चात हम आचार्य चरक के अनुसार इसकी परिभाषा को समझें तो इसमें सबसे पहले हम चरक सूत्र स्थान में जो आचार्य चरक ने परिभाषा बताई है उसके बारे में बात करते हैं कि सम मांस प्रमाणस्तु सम संहनो नरः दृढ़ेन्द्रिय विकाराणाम न बलेन अभिभूयते। तो इस पहली लाइन को कैसे याद रखें, तो जब हम किसी भी व्यक्ति को देखते हैं तो सबसे पहले हम उसका एक्सटर्नल अपीयरेंस देखते हैं। तो यहाँ पर उसी के बारे में बताया गया है सबसे पहले। तो सममांस प्रमाणस्तु समसंहनो नरः, कि कैसी उसकी आ, मांस कैसा है, उसमें कैसी बिल्टअप क्वालिटी है, तो वो सब हमें देखकर पता चल जाएगा। उसके पश्चात में हम थोड़ा और डीप जाएं तो हमें उसकी इंद्रियों के बारे में, उसके विकार के बारे में, उसके बल के बारे में पता चलेगा। तो दृढ़ इंद्रियो विकाराणाम न बलेन अभिभूयते, अर्थात कि जो इंद्रियां हैं वह दृढ़ हों और विकारों द्वारा अभिभूत न हो, विकार अर्थात कि रोगों द्वारा ग्रस्त न हो। अब व्यक्ति का एक्सटर्नल अपीयरेंस देख लिया, उसकी इंद्रियों के बारे में जान लिया, उसके विकार और बल के बारे में जान लिया, तो काफ़ी समय हो गया। इस समय के दौरान भूख प्यास लगने लगी। तो शुद्ध पिपासा, और वह खड़े हुए कहाँ थे, वो धूप में खड़े हुए थे। तो शुद्ध पिपासा, आगे की लाइन बनेगी शुद्ध पिपासा तप सह, अर्थात कि वह भूख प्यास को और तप को सहन करने वाला हो। उसके पश्चात में शीत व्यायाम संसह, अर्थात कि जब तप है तो यह उष्ण वर्ड है, और उसके बाद में हम शीत वर्ड के बारे में बात करेंगे तो वह आ जाएगा शीत। और उसके पश्चात में वो उसे ठंड लगी तो हम उसे व्यायाम करने की सलाह देंगे, तो व्यायाम संसह। अब यदि इस तरीके से वह व्यायाम करता है तो उसकी अग्नि सम हो जाएगी और जो भी वह आहार ग्रहण करेगा उसका अच्छी तरीके से पाचन होगा। अर्थात कि समपक्ता समजरह सममांस चयो मतः, और अगर सही तरीके से पाचन होगा तो उसका मांस सही तरीके से बिल्डअप होगा, धातुएं बिल्डअप अच्छी तरीके से होंगी, तो सम मांस चयो मतः। तो इस तरीके से इसे हम समझ सकते हैं। उसके पश्चात में हम आचार्य चरक के अनुसार विमान स्थान में दी गई परिभाषा को समझने का प्रयास करते हैं। तो इसको हम ऐसे ध्यान में रखेंगे कि उसको चोट लगी थी और वह रिकवर कर रहा है, तो उसी से हम पूरी चीज़ को ध्यान में रख सकते हैं। तो अब चोट लगी थी तो वह रिकवर कर रहा है, तो सबसे पहले उसका पेन जाएगा। तो पहला शब्द है रुक उपशमनम। पीड़ा होने के बाद में वह कराहने के पहले तो कराह रहा था, अब वह धीरे धीरे बोलने लगेगा। उसका जो स्किन डिस्कलरेशन हुआ था चोट लगने की वजह से, वहाँ पर घाव बना था, वो धीरे धीरे ब्लैकिश से वापस नॉर्मल स्किन को आने लगेगा। तो स्वर वर्ण योग। उसके पश्चात में धीरे धीरे जो है वो शरीर का उपचय होने लगेगा। अब अर्थात कि वह धीरे धीरे बाकी चीज़ें भी सही होने लगेगी। उसके पश्चात में बल वृद्धि, अब वह बैठा हुआ था, आराम से आराम कर रहा था, तो अब उसकी बल वृद्धि होगी धीरे धीरे। उसके पश्चात में अव्यवहार्थ अभिलाषा, अर्थात कि जब ये सब चीज़ें होंगी वो पूरी तरीके से सही हो गया तो वो कहेगा कि लाओ खाना ला दो। और उसके पश्चात में रुचि आहार काले, अर्थात कि आहार में रुचि होना। उसके पश्चात में अव्यवहर्त से च आहारस्य काले सम्यक जरणम, अर्थात कि भोजन का सही समय पर पाचन होगा। अब वो जब भोजन कर लेगा तो हमें निद्रा सी आती है, तो उसके पश्चात में निद्रा होगा, तो निद्रा लाभ हो यथा कालम, अर्थात कि सही समय पर निद्रा आएगी। उसके पश्चात में हम निद्रा के पश्चात में सपने देखते हैं, तो वैकारिक सपने नहीं देखता, और उसके पश्चात में अच्छे समय पर उठ जाएगा, हम उठ जाते हैं तो सुखपूर्वक समय से निद्रा त्याग करना। और उसके पश्चात में सुबह सुबह जो वेगों को होता है उसको विसर्जित करना होता है, निस्सरण करना होता है। तो वात, मूत्र, पुरुष एवं शुक्र के वेगों का सुखपूर्वक निस्सरण होगा। और अंत में हम इंद्रियों के बारे में बात करेंगे तो मन, बुद्धि एवं इंद्रियों का व्याप्ति रहित होना, यही सब धातु साम्य के लक्षण हैं। इसके पश्चात में आचार्य माधव कहते हैं कि शीत, उष्ण और वायु, अर्थात कि कफ, पित्त और वायु, ये तीन शरीर के गुण होते हैं। इन तीनों का साम्यावस्था में रहना ही स्वस्थ है। अब इसके पश्चात हम स्वस्थ व्रत के प्रयोजन के बारे में बात करते हैं। तो जो स्वस्थ व्रत का प्रयोजन है वह Ayurved के प्रयोजन के पहले हिस्से से, अर्थात कि स्वस्थ से स्वस्थ रक्षणम से जुड़ा हुआ है, क्योंकि जो स्वस्थ से जुड़ी हुई जितनी भी चीज़ें हैं कि कैसे स्वस्थ रखा जाए, वह स्वस्थ व्रत में आती हैं। उसके पश्चात में क्या क्या चीज़ें आती हैं, जैसे कि दिनचर्या, ऋतुचर्या, सदव्रत, मन वचन कर्म से सदैव सत्य रहना, हितकर आहार,
हितकर विहार।
योग इत्यादि का निर्देश स्वस्थ व्रत में ही किया जाता है। उसके पश्चात में हम बात करें कि यदि व्यक्ति स्वस्थ रहेगा तो वह दीर्घायु होगा और दीर्घायु होगा तो पुरुषार्थ चतुष्ट की प्राप्ति कर सकेगा। तो इसलिए इसका प्रयोजन यह भी हो गया कि यह पुरुषार्थ चतुष्ट होते हैं, उनकी प्राप्ति में योगदान देता है।
तो इस तरीके से हम इसके इंट्रोडक्शन को समझ सकते हैं।